जय श्री राधा रानी सरकार की जय, श्री कृष्ण भगवान की जय, श्री गौरी शंकर जी भगवान की जय, श्रावण मास महात्म्य की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से आज हम आपको श्रावण मास महात्म्य के चौथे अध्याय की कथा को सुनाने जा रहे हैं। श्री शिव महापुराण में स्पष्ट बताया गया है कि श्रावण मास के पावन समय में जो मनुष्य भगवान शिव की सच्ची श्रद्धा भावना से भक्ति करते हैं, उपासना करते हैं, भगवान शिव के मंदिर में जाकर भगवान शिव के शिवलिंग पर जल अर्पण करते हैं, उन पर भगवान शिव सदैव प्रसन्न रहते हैं, उनकी भगवान शिव सदा रक्षा करते हैं। तो श्रावण मास में प्रातः स्नान के नियम का पालन करें और भगवान की भक्ति करें। भगवान के मंदिर में जाकर पूरी श्रद्धा भावना से भगवान का पूजन करें और सारा दिन भगवान को याद रखने की कोशिश करें। इतना करने मात्र से भगवान प्रसन्न हो जाते हैं। तो श्रावण मास महात्म्य के चौथे अध्याय की कथा इस प्रकार है। आज भगवान शिव सनत कुमार जी से कहने लगे हैं कि हे सनत कुमार जी, धारण पारण व्रत को मैं अब आपसे कहूँगा, आप पूरी श्रद्धा भावना से सुने, क्योंकि जो भगवान की कथा को श्रद्धा भावना से सुनते हैं उन्हीं पर प्रभु की कृपा होती है। श्रद्धा भावना अगर मनुष्य में होती है तो वो अवश्य ही भगवान की प्राप्ति कर सकता है। हे मुनिवर, पूर्व प्रतिपदा तिथि को पुण्याह वाचन करवाकर मेरी प्रसन्नता की प्राप्ति के लिए धारण पारण व्रत का संकल्प करें। एक दिन धारण और दूसरे दिन पारण करें। धारण में उपवास तथा पारण में भोजन विहित है। व्रत करने वाला प्राणी मास की समाप्ति में उद्यापन करें। प्रथम श्रावण मास की समाप्ति में कीर्तन पुण्याह वाचन करवाकर हे मानद आचार्य और अन्य ब्राह्मणों का वरण करें। गौरी शंकर जी की प्रतिमा को घट के ऊपर स्थापित कर रात्रि में भक्ति द्वारा अर्चन करें। रात्रि में पुराण का श्रवण कीर्तन आदि जरूर करें। सुबह को अग्नि रखकर हवन करें। त्र्यंबकम यजामहे इस मंत्र से तिल और चावल की आहुति देवें। वामदेवाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात। इससे घृत तथा चावल की आहुति देवें। षडक्षर मंत्र ओम नमः शिवाय मंत्र से खीर की आहुति देवें। फिर पूर्णाहुति होम कर शेष कार्य समाप्त करें। ये सब कार्य पूरी श्रद्धा भावना से होने चाहिए। भगवान की भक्ति में श्रद्धा भावना की प्रमुखता होती है। ब्राह्मणों को भोजन करवाकर आचार्य का अर्चन करें। हे महाभाग, जो इस विधि से इस व्रत का पालन करता है वह ब्रह्म हत्या आदि पापों से मुक्त हो जाता है। उसके संपूर्ण पाप नष्ट हो जाते हैं, इसमें कोई भी संदेह नहीं है। हे मुने, अब आदर पूर्वक श्रावण मास में उपवास की विधि सुनिए। स्त्री हो या पुरुष, जितेंद्रिय होकर मन को भगवान के चरणों में लगाकर प्रतिपदा तिथि को सुबह व्रत का संकल्प करें। अमावस्या के दिन लोक शंकर वृष ध्वज भगवान शंकर का सोलह उपचार से अर्चन करें। ब्राह्मणों का वस्त्र अलंकार आदि के द्वारा पूजन करें। यथाशक्ति भोजन करवाकर प्रणाम कर विसर्जन करें। इस तरह मास उपवास का व्रत मुझे बहुत प्रीतिदायक है। एक लाख संख्या वाली रुद्रवर्ती विधि करे। सादर रुई द्वारा निर्मित ग्यारह ग्यारह बत्ती बनावें। मुझे प्रीति वाली वे बत्तियां रुद्रवर्ती नाम से कही जाती हैं। श्रावण मास के प्रथम दिन से विधि संकल्प करें। श्रावण मास के देवता देवों के देव महादेव हैं। भक्ति से उन गौरीश की एक लाख बत्ती से आरती करूंगा। ऐसा संकल्प कर रोज एक हजार बत्ती द्वारा अर्चन करें। समाप्ति पर इकहत्तर हजार बत्ती से आरती करें या रोज रोज तीन सहस्त्र बत्ती द्वारा आरती करें। अंतिम दिन तेरह सहस्त्र बत्ती द्वारा आरती करें या एक ही रोज एक लाख रुद्रवर्ती को प्रज्वलित करें। मुझे प्रिय उन बत्तियों को शुद्ध अधिक घृत से सेवन करें। संसार के स्वामी महादेव का अर्चन कर कथा सुने। कथा पूरी श्रद्धा भावना से सुननी चाहिए। इस विश्व में कथा ही एकमात्र ऐसा साधन है जो भगवान की प्राप्ति करवाने वाला है। जिन भक्तों का मन भगवान की कथा सुनने में लग जाता है, उन्हें जिस आनंद की प्राप्ति होती है उसका वर्णन नहीं किया जा सकता। भगवान की कथा को सुनकर मनुष्य के पूर्व जन्मों के सभी पाप नष्ट हो जाते हैं और इस जन्म में उसका मन भगवान के चरणों में लग जाता है। भगवान की कथा से बढ़कर भगवान की प्राप्ति करवाने वाला और कोई श्रेष्ठ साधन नहीं है। इतनी कथा सुनकर सनत कुमार जी भगवान शिव शंकर भोलेनाथ जी से कहने लगे हैं कि हे देव, मुझ पर दया कर इस व्रत के प्रभाव तथा किसने इस व्रत को किया, इसकी उद्यापन विधि कौन सी है, ये कथा भी सुनाने की कृपा कीजिए। मैं आपकी शरण में हूँ, आप कृपा करेंगे तो हमें भी इस व्रत के बारे में ज्ञान हो पाएगा। सनत कुमार जी के इन मधुर वचनों को सुनकर भगवान शिव कहने लगे हैं कि हे ब्रह्मपुत्र, आप अवश्य इस व्रत को सुने। यह व्रतों में श्रेष्ठ रुद्रवर्ती व्रत महान पुण्यप्रद है तथा संपूर्ण उपद्रव को नाश करता है, प्रीति तथा सौभाग्य को देने वाला है, संसारिक कामनाओं की पूर्ति करने वाला है, पुत्र पौत्र तथा समृद्धि को देने वाला है। यह व्रत भगवान शंकर को अत्यंत प्रिय है और उत्तम शिवलोक को देने वाला है। जिसको शिवलोक की प्राप्ति की इच्छा है उसे इस व्रत का पालन अवश्य करना चाहिए। तीनों लोकों में रुद्रवर्ती के तुल्य अन्य श्रेष्ठ व्रत नहीं है। इसकी एक पुरातन कथा आपको सुनाते हैं। शिप्रा नदी के सुंदर तट के किनारे रमणीक उज्जैनी नाम की पुरी है। उस पुरी में सुगंधा नाम वाली बहुत सुंदरी वैश्या रहती थी। उस सुगंधा ने युवा पुरुषों तथा कई ब्राह्मणों के धर्म भ्रष्ट कर दिए। बारंबार बहुत से राजा तथा राजकुमारों को नग्न किया। उनके भूषण आदि ग्रहण कर धिक्कार दे उस वैश्या ने उन्हें निकाल दिया। इस तरह सुगंधा ने बहुत प्राणियों को लूटा है। उसने अपना सारा जीवन पाप कर्मों में बिताया है। उस वैश्या के शरीर की सुगंध एक कोस तक सुगंधित होती रहती थी। पृथ्वी पर उसके रूप लावण्य तथा कांति की ख्याति थी। उसकी सुंदरता की कोई सीमा नहीं थी। भोग विलास में वह रंभा आदि देवांगनाओं का अपमान करती थी। पैर की चाल से पद पद पर हंसती तथा हंसों की चाल की हंसी उड़ाया करती थी। कौतुकवश किसी समय वह वैश्या भ्रुकुटी तथा कटाक्षों से काम बाण को त्यागती हुई शिप्रा नदी पर गई है। वहां उसने सब और ऋषियों से युक्त शिप्रा नदी को देखा। कुछ ब्राह्मण ध्यान में संलग्न, कुछ जप में लीन तथा कुछ भगवान शिव के अर्चन में और कुछ भगवान विष्णु के अर्चन में संलग्न थे। हे महामुने, उन सबों के मध्य ऋषि वशिष्ठ जी को उस वैश्या ने देखा है। महर्षि वशिष्ठ जी के दर्शन मात्र के प्रभाव से उस वैश्या की धर्म में बुद्धि हो गई, जीवन तथा विषयों से मन हट गया। संत महात्मा सदा सबका कल्याण करते हैं। संत महात्माओं के दर्शन से एक क्षण में मनुष्य का जीवन बदल जाता है। आज उस वैश्या का जीवन बदल चुका है। वह वैश्या विवश हो मुनि श्रेष्ठ वशिष्ठ जी को बारंबार प्रणाम कर सब पाप कर्मों के नाश का उपाय पूछने लगी है। सुगंधा ने आज कहा है कि हे अनाथों के नाथ, हे विपेंद्र, हे योगीश, मैंने अपने सारे जीवन में अनंत पाप किए हैं, उन पापों की कोई गणना नहीं है। हे प्रभु, इस समय मैं आपकी शरण में हूँ, मुझे आप बचा लीजिए। मैंने इतने पाप कर्म किए हैं कि मेरा उद्धार नहीं हो सकता। केवल आपकी कृपा से मेरा उद्धार हो सकता है। आज आपके दर्शन प्राप्त हुए हैं तो मुझे अनंत आनंद की प्राप्ति हुई है। प्रभु, थोड़ी कृपा और कीजिए। मैंने अपने जीवन में जो पाप कर्म किए हैं उनका नाश कैसे होगा, वो उपाय बताने की कृपा कीजिए। आज भगवान शिव आगे की कथा सुनाते हुए सनत कुमार जी से कहने लगे हैं कि हे सनत कुमार जी, उस समय दीन वत्सल वशिष्ठ मुनि ने उस वैश्या की वाणी को श्रवण कर, उस वैश्या के कर्मों को जानकर आदर से उस वैश्या से कहा है कि हे भद्रे, एकाग्रचित होकर सुनो, तेरे पापों का नाश जिन पुण्य से हटेगा मैं सब कहता हूँ। हे भद्रे, त्रिलोकी में प्रसिद्ध वाराणसी में जाकर त्रिलोकी में दुर्लभ इस व्रत को करो। हे भद्रे, रुद्रवर्ती व्रत महान पुण्य देने वाला तथा भगवान शिव की प्रीति की प्राप्ति करवाने वाला है। हे भद्रे, इस बात के करने मात्र से तेरी उत्तम गति होगी। भगवान शिव सनत कुमार जी से आगे की कथा सुनाकर कहने लगे हैं कि इस तरह सारी विधि सुनकर वह वैश्या खजाना, नौकर तथा मित्रों को साथ लेकर काशीपुरी गई है। वहां पर महर्षि वशिष्ठ जी के आदेश के अनुसार उसने त्रिलोकी में प्रसिद्ध रुद्रवर्ती व्रत का अनुष्ठान किया है। भगवान शिव की कृपा से वह वैश्या पांच भौतिक शरीर को त्याग कर भगवान शिव के शरीर में लय हो गई है। उसको उत्तम गति की प्राप्ति हुई है। भगवान शिव की कृपा से उसने भगवान शिव के लोक को प्राप्त किया है। हे सनत कुमार जी, जो स्त्री इस दुर्लभ व्रत को करती है, वह जो जो वस्तु की मनोकामना रखती है उसे वह अवश्य ही मिल जाती है। हे सुव्रत, माणिक्यवतियों के महात्म्य सुनो। हे विपेंद्र, माणिक्यवतियों के व्रत करने मात्र से स्त्री मेरे अर्धासन की हिस्सेदार होती है। वह स्त्री महाप्रलय के अंत तक मेरी प्रिया होकर निवास करती है। व्रत पूर्ति के लिए इसकी व्रत के उद्यापन की विधि को कहूँगा। पार्वती जी के सहित भगवान शंकर की प्रतिमा की स्थापना करें। शिव प्रतिमा सोने तथा वृषभ प्रतिमा चांदी की निर्मित हो। विधि द्वारा अर्चन कर रात्रि में जागरण करें। प्रातःकाल सविधि नदी में स्नान करें। भक्ति द्वारा आचार्य का वरण करें तथा ग्यारह ब्राह्मणों के सहित घी, पायस और बिल्व होम करें। रुद्र सूक्त, रुद्र गायत्री या मूल मंत्र से होम करें। पूर्णाहुति कर आचार्य आदि की पूजा कर ग्यारह सपत्नीक श्रेष्ठ ब्राह्मणों को भोजन कराएं। इस तरह से जो स्त्री व्रत करती है वह संपूर्ण पापों से रहित हो जाती है। तो इस प्रकार श्रावण मास महात्म्य के चौथे अध्याय की कथा का यहीं पर विश्राम होता है। इससे आगे की कथा आप अगले अध्याय में सुन पाएंगे। तो आज की इस परम सुंदर कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री गौरी शंकर जी की श्रावण मास महात्म्य की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री गौरी शंकर जी भगवान की, जय श्रावण मास महात्म्य की। ओम नमः शिवाय। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।